प्राइम से लेकर कोरोना तक यूपी कॉंग्रिस महस्तरचीफ प्रियंका गांधी लगातार योगी सरकार को घेडने में चुटी हुई है सोमभार कॉन होने कोरोना वारिस का मुद्दा उठाकर योगी सरकार पर जोरदार तंच मारा दरसत यूपी में तेजी से बढ़ते कोरोना वारिस के मामलों को देखते हुए सीम योगी अधित्यनाथ ने वीकेंड लॉकडाउन लगाने का एलान किया यानि हर हफते शनिवार और अभिवार को फुल लॉकडाउन रहेगा तो योगी सरकार के इस फैसले को बेबी पैक बताते हुए प्रियंका गान्धी ने ट्वीट किया दस जुलाई को प्रदेश में 1347 संक्रमित मिले ग्यार जुलाई को ये संख्या 1403 और 12 को 1378 रही लॉकडाउन के वीकेंड बेबी पैक का लॉजिक अब तक किसी को समझ नहीं आया तो प्रियंका गान्धी ने इसके साथ ही साथ उन्होंने योगी सरकार पर तंच कसते हुए शायराना अंदाज में लिखा मर्ज बढ़ता गया जो जो दवा की तो आपको बता दे कि यूपी में कोरोना मरीजों का आकडा 36,000 को पार कर गया है और अभी 12,000 से भी ज्यादा एक्टिव केस है और तेजी से बढ़ रहे कोरोना संक्रमन को देखते हुए सरकार ने हर हफ़ते श्यनिवार और रविवार को लोगडाउन का एलाग किया है लोगडाउन के दोरान सभी सरकारी, प्राइवेट ओफिस, मार्केट, दुकाने सब बंद रहेंगे और साथी सारजनिक परिवहन भी बंद रहेगा सिर्थ आवशक सेवाय ही चालू रहेंगे